अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम बनाएंगे बिल्कुल bakery style patisa, बहुत मज़ेदार बनता है। इसके लिए आपने सबसे पहले पैन में ले लेना है एक चम्मच घी, आप चाहें तो देसी घी भी ले सकते हैं। इसके बाद हमने इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डालना है, हाफ़ कप हमने इसमें मैदा डालना है। इसके साथ हमने हाफ़ कप ही इसमें बेसन डालना है। दोनों को हमने बिल्कुल लो फ्लेम पे भून लेना है। इसको भूनते भूनते दस से पंद्रह मिनट लग जाते हैं। फ्लेम आपने हाई नहीं रखनी, तो आपने तब तक भूनना है जब तक कि इसका थोड़ा सा कलर चेंज ना हो जाए और एक इसकी अच्छी सी स्मेल आती है, तब तक आपने इसको भूनना है। ये देखिए यहाँ पे हमारा बेसन और मैदा अच्छे से भुन गया है। अब हम इसको छान के सेपरेट बाउल में निकाल लेंगे। यहाँ पर हमने इसको छान लिया इसमें ताकि कोई लम्स वगैरह ना रहे। फिर एक पैन में हमने लेना है एक कप चीनी, वन फोर्थ कप पानी और आधा नींबू। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका गाढ़ा सा शीरा तैयार कर लेंगे। लेमन हमने इसलिए डाला है ताकि चीनी के क्रिस्टलाइजेशन ना हो। ये देखें, इसको हमने बिल्कुल लो फ्लेम पे कुक करते रहना है। यहाँ पे जब इसका कलर चेंज हो जाएगा, बिल्कुल थोड़ा सा ब्राउनिश सा हो जाएगा, तो हमने पानी में एक ड्रॉप डाल के चेक करना है। अगर ये हार्ड हो जाता है तो आपने फ्लेम बंद कर देनी है। यहाँ पे ये अच्छे से हार्ड हो गया हुआ है। अब हमने एक नॉन स्टिक पैन में थोड़ा सा ऑयल लगाना है और उसके बाद हम इस शीरे को इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है। फिर आपने एक एक्स्ट्रा या सेपरेट चम्मच आप ले लें और उस पर आपने घी लगा लें, ऑयल, और हाथों पे भी अपने ऑयल लगा लें। अब आपने इसको ऐसे चम्मच से इकट्ठे करते जाना है। ये थोड़ा थोड़ा हार्ड होता जाएगा। थोड़ा सा हमने इसको कूल डाउन करना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना। ये गरम गरम में ही शेप लेता है, तो हमने इसको बिल्कुल थोड़ा सा कूल डाउन करना है। हाथों पे हमने ऑयल लगा लिया है। अब आपने इसको बिल्कुल केयरफुली जो है वो इकट्ठा करके रोल करना है। ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है। हमने इस तरह इसको रोल करना है, इसको ट्विस्ट करना है जब तक कि इसका कलर लाइट गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। इस तरह हमने इसको शेप देनी है, इस तरह ट्विस्ट करना है, फिर सर्कल करना है, फिर ट्विस्ट करना है। ये बहुत ज़्यादा गर्म था, उठाया नहीं जा रहा था, लेकिन हम थोड़ा थोड़ा सा रोक रोक के कर सकते हैं। बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तो फिर हम इसकी शेप नहीं दे सकेंगे। ये देखिए ऐसे इसको ट्विस्ट करना है जब तक इसका थोड़ा सा कलर ना चेंज हो जाए। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो जल्दी से कर दें। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें। अब हमने एक बड़ी सी परात लेनी है और इसमें हमने इसको रोल करते हुए इसका एक रिंग सा बना लेना है। इस तरह इसको जोड़ लेंगे और अब हमने इसका ऐसे एट शेप जैसे होती है वैसे बनाना है।
इस तरह आपने इसके स्टेप्स फॉलो करते जाने हैं। अब साथ हमने इसमें बेसन और मैदा भी डाल देना है और उसके साथ साथ हमने इसके ऊपर डस्ट करते जाना है इसको, और बार बार इसकी सर्कल शेप बनानी है और हाथों को स्ट्रेच करना है ताकि इससे जो है बहुत अच्छे से इसकी लेयर्स बनती हैं। ये देखें इस तरह हम इसको स्ट्रेच करते जाएंगे। हर साइड से आपने इसको स्ट्रेच करना है और फिर साथ साथ आपने थोड़ा सा बेसन और मैदा भी डालना है। ये देखें ऐसे आपने इसको करते जाना है। अगर आप चाहें तो सिंपल काउंटर पे भी कर सकते हैं। आप ये बड़ी सी परात ले लें। इधर मैंने इसके बाद परात चेंज कर ली थी ताकि जितना हम स्ट्रेच करेंगे उतने बारीक लेयर्स बनेंगे। और साथ मैदा और बेसन का जो ये है हमने इसको साथ डस्ट करते जाना है। ये देखें यहाँ पे इसकी अच्छी सी लेयर्स बन गई हैं। ये काम आपने जल्दी जल्दी करना है क्योंकि जब जैसे ये ठंडा हो जाएगा तो बिल्कुल हार्ड हो जाएगा। ये देखें इधर हमारा मज़ेदार सा patisa तैयार हो रहा है। ये देखें कितनी अच्छी लेयर्स आई हैं। अब आपने कोई छोटा सा बाउल लेना है, उसमें थोड़े से बादाम पिस्ता वगैरह जो भी आपके पास अवेलेबल है वो डालें। मैंने इधर बादाम डाले हैं, तोड़ के इसमें आपने टैप करना है और इसको शेप कर लेना, बहुत ज़ोर से प्रेस नहीं करना। मज़ेदार सा हमारा patisa तैयार है। I hope you like this video. Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।